इस सीधे आपको लिए चुलते हैं डूंगर पोर जहां पर मुखिमन्तु अर्शोग गेलुद पहुंचे हुए हैं सीमल वाड़ा में किसान सम्मिलंचर रहा है जहां तस्वीरों में आप सीपी जोशी को देख सकते हैं मुखिमन्तु अर्शोग गेलुद का भी यहां स्वगत किया गया तो किसान सम्मिलंद यहां रखा गया है और इसी में शामिल होने के लिए किसानों से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं जाहिर तोर पर उसको लेकर मांग पत्र भी सौपे जा रहे हैं हलाकि प्रदेश सदकार लगातार प्रयासरत रही है उनके हितों के लिए मेर्टपुन खोशनाएं की जाती रही है और मुख्यमंत्री जब अपना संबोधन देंगे तो उनके भाश्रों में भी इस बात का जिक्र होगा कि अभी कौन-कौन से काम किसानों के हित में किये गए हैं और इस वक्त हमारे साथ हमारे साथ हमारे सायोगी रवी शर्मा जुड़ गए है रवी फिलहाल तस्विरों में हम देख रहे हैं कि मंच पर आसीन हो चुके हैं तमाम नेता और एकी करके अब संबोधनों का दौर भी शुरू हो चुका है बिलकुल देखे जिप्या अबी जो है डुंगरपुर के जुद्पूर वस्फधांतर रहे हैं तारशन पर वो संबोधित कर रहे हैं उसके बात में मुक्षमांस ऐस्व गैलौद जो है वो किसान संब्दित करेंगे यह जो किसान संमेलन है यह खाता भैकून इसली भी माना जा रहा है चुकि परिशायती राज चुनाब होने वाले हैं और यसे में मुक्षमांस ऐस्व गैलौद का यहां आ रहा एक बड़ा मैसेज जो है वो कॉंग्रिस की कारेकरताओं के लिए होगा एक जुट करने के लिए होगा और सबसे बड़ी बात चुकि एक वर्ष का कारेकाल जो है वो मुक्षमांस ऐस्व गैलौद की सरकार में पूरा किया है तो ऐसे मैंने कहीं न कहीं मुक्षबंसी क्यलोग जो है आदिवासी अंचल की जन्ता के समख्ष अपनी बात रखे लिए और बताएंगे किस तरीके से जो वाइदे चुनाप से पहले किये गएते उन वाइदों को राज्य सरकार ने एक साल में पूरा किया है काफी हथक इस अंचल के लोगों की जो जीवन इसकार उसको सुदारने की कोशिश की है खासकर चिकित्ता चेक्षेत्र में जिस तरीके से मेडिकल कॉलेज जो है वो डूमिर्पूर में शुरू किया गया इसके अलाबा भी हाइर एजुकेशन की सेक्टर में नए अध्यापों जो जो बुनियादी जरूवते हैं उनको राज्य सरकार में सुद्रण करने की कोशिश जो है वो की है तो कुल मिलाकर ये जो ये जो मौका है किसान संबेलन का इसके मार्फत अशुक गलोथ राज्य सरकार की जो बहावना है उसको जनता के बीच रखेंगे और इसके साथ मै है और इसके बाद मुक्षमन से इसको पैलोथ को है पांसवाणा में एक जनतावा को संबूरित करेंगी तो कुल मिलाकर आज जो मेवाल वागल का जो दोरा है मुक्षमन से गयलोथ का वो खासा एहम ऐसी लिए माना जा रहा है रवी आदिवासी बहुलिये इलाका सियासी लिहास से भी काफी एहम माना जाता है जैसा कि आपने कहा भी लेकिन क्योंकि निकाय चनाव में तो परफॉर्मेंस हमने देखी पार्टी की और आने वाले वक्त में पंचाय चनाव भी करीब हैं तारीखों का एलान भी हो चुका है पीमल वारा इलाका है जो कि 84 विदानतवा का अक्षेत्र माना जाता है यहां पर भी भारतिये ट्राइवल पार्टी के जो एमले हैं वो चीट कर आयते तो कॉंग्रेस के लिए बहुत अच्छा या रिजल्ट नहीं था लेकिन इसके बातार कोशिश कॉंग्रेस के अगर है कुछ है क्षबांसी जो ने के बाद में दूसरी बड़ी जन्सावा जो है तो इससे चौहाती विदानतवाक्षेत्र में इन कार एक और कोशिश है जो यहीं है कि कसी बी तरीके से जो चटका हुवा बोट वेंक ते जो परमपरागत वोट वेंक रहा था कॉंग्रेस का वो फिर से पाइटी के पेवर में आए तिससे जो आजवाती जो लोग हैं वो कॉंग्रेस जोड़ें कॉंग्रेस को बोट करें ताकि पंचाय की राशुनाओं में कॉंग्रेस अच्छा करने से और इस प्रतरशन के मार्पत कॉंग्रेस यहां पर अपकी जो नीव है उसको फिछ से बजबूत करने की कोशिच करेड़ी आलाकि लंबे अल्टे से इसकी सिलाके में जो कॉंग्रेसी पाइटकारी हैं कॉंग्रेसी जो नेता हैं उन्गों को दवाजी भी देखने को गैलोज जो है उनका नियत जो समय था उसे तक्रीम एक जड़ गंचे नेट हुए जिसके उनका स्वास नहीं था और ऐसे में एक बार संबादना ये भी कि कि शायद मुद्धा नहीं आए लेकिन इसके बाद जूर्थ भी मुख्शमन की अश्व गैलोज चुपी आदिवासिय कि विकास को लेकर हमेशा से समर्पित रही है उनकी सरकार है हमेशा से आजिवासी अच्चल के विकास को लेकर प्रफीबत रही है और यहीं वजाती कि अस्वस्वास होने के बाद जूपी अश्व गैलोज ने भी साफ कर दिया था कि वो उसके तान सम्में मुख्यमंत्री बिकरो इससे पहले भी जब जूंगरपूर आये थे मुख्यमंत्री तो कई तरीकी के अलान भी किये गए कि कौन-कौन से प्रोग्राम इनके हित में चलाए जाएं लेकिन आज भी हम देख रहे हैं कि कई मांग पत्र सौपे जा रहे हैं मुख्यमंत्री को जब प्रदेश का मुख्या जो है अपने वीच होता है तो हर प्रदेश के हर नाजरिक की इच्छा होती है कि उसकी अधर कोई समश्चा है तो सीधे उनको अपना मांग पत्र रखे ताकि सीधे मुख्या से वो मुखाते हो सके और देखिए अशो पहलों की अगर बात करें चलिए यहां पर ओपना चाहूंगी रविया आपको सिपी जोर्शी को सुनते हैं उपस्तित भाईयों बैनों नोजवान सातियों विधान सभा अद्धक्स के रूप में मुख्यमंत्री जी के सामने मुझे अपनी बात कहनी है पर आप सब जानते हैं कि मैं मूलत कांग्रेस का विधाय करा लंबे समय तक आज जिस समयधानिक पत्पर मैं बेठा हुआ हूँ उसमे मेरी जिम्मेदारी बन जाती है कि मैं इस इलाके में जो हमारे आजादी की लड़ाई में जिन लोगों ने भाग लिया जिसने देश के निर्मान करने की कल्पना की और जिनके मन में कल्पना थी कि इस देश को हम समयधानिक संसदी लोग तंद्रिक परना लेके माध्यम से आगे बढ़ाने का काम करेंगे उसको मैंने देखा है समझा है इसलिए मैं समझता हूँ कि मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ यहां के नोजवान पीडी के लोगों को आप सब जानते हैं कि किसान जब खेती करता है तो किसान एक दिन में खेती की फसल अपने गर पे नहीं ला सकता इसको खेत जोतना पड़ता है बीज दानना पड़ता है पानत करनी पड़ती है तब जाकर फसल पेदा होती है और चब उसका मुल्य अपने गर पे आता है समझान में जो विवस्ता है किसी भी इलाके की प्रगती उसी तरह से जिस तरह से किसान एक अपनी फसल को अपने घर पे लाता है पांच साल में हर साल चुनाव होते हैं फिदान सबा के चुनाव होते हैं लोग सबा के चुनाव होते हैं चुनाव में जो पार्टी जीती है उस पार्टी डीती नीती बना कर गाव और गरीब आदमी का विकास करने की कल्पला करती है मैंने देखा है और समझा है लंबे समय तक सरकारों के पास पैसा नहीं था सरकार सड़क बनाने का काम करती थी बिजली राने का काम करती थी अस्पताल खनाने का काम करती थी पर जेसे जेसे राज के पास पैसा आया वेसे वेसे राज ने काम करने के तरीके बदले हैं और मुझे अशोक गलोजी के साथ मंत्री के रूप में काम करने का मौका मिला है तब गरीब आदमी की क्या तकलिब होती है? वो गाम का गरीब आदमी जानता है गाम के गरीब आदमी के इलाके में जिस तरह की बुराही है बीडि पिना, सराफ पिना एक नोजवन आदमी 12-15 साल में इंबुराही को घस्थ हो जाता है 40-40 साल बाद कोई काम नहीं कर सकता है और जब बिमार हो जाता है तब उसका लड़का अस्पताल बर्ती करने के लिए देवरे के बाद अस्पताल जाता है और डाक्टर पाद दवई लगाता है दवई की जो कीमत है वो गरीब आदमी जानता कि कितना पेशा कर्च होता है उसकी जमीन बिख जाती है और गरीब आदमी का बच्चा छोटी उम्र में कर्जार मन जाता है गरीब आदमी के पास रोजगार चाहिए गरीब आदमी के पास स्वास का पेशा चाहिए किसी की सरकार के मुख्यमंत्री के मन में एक कल्पना हो कि गरीब आदी की मदद करने के लिए राज अपने राज कोश से मदद देने का काम करेगा ये काम प्राइरम क्या उन्नीस वट ठालू मैं अच्छोग गलिउत्टी जी ने मुख्यमंत्री योजना के अंतरगत और आज मुझे कहें देखते हुए पुरसंता है कि मुक्यमंत्री जी के मन में कल्पना है कि इस प्रदेश में लोग निरोगी होने चाहिए किसी इलाज क्यों सकता है तो पूरा का पूरा पेसा राज देगा हमारे इस इलाके में लोगों को रोजगार की भी आओ सकता है सास के लिए खर्च की भी आओ सकता है यह मनरेगा की योदना लागू की लोगों के हाथ में पैसा आए पैसा खर्च करें, बच्चे को पढ़ाए, बच्ची को पढ़ाए और अपने जीवन को आगे बढ़ाने का काम किया और काम करने की कोशिश करने का काम सरकारे करती रही है और समिधान में यही तरीका है दीरे दीरे करकर अपने इलाके की तरकी करने का काम करें 1947 लगा कर आज डूंगपूर बासवाणा में जो कुछ देखेंगे हम तो ये परिवर्तन करने का काम इस समिधान में चुनी वी सरकारों ने किया है आशा करिए नोजवान फिली के लोगों अच्छी सिक्षा हो, बच्चे बच्ची बढ़ी लिखे हो अपने परिवार को आगे बढ़ाने का काम करें ऐसी नीती बना करेंगे देश को आगे बढ़ाने का काम करेंगे तो परिवार भी आगे बढ़ेगा, देश भी आगे बढ़ेगा और समाज भी आगे बढ़ेगा घर में जगड़ा हो, परिवार में जगड़ा हो, समाज में जगड़ा हो, असंती हो तो उस शेथ में प्रगती नहीं होती है प्रगती करने के लिए तरीका एक ही है समिधान में जो मैं धिकार दिया है चुने पृतिनिती को अच्छे पृतिनिती को चुने और चुनने वाला पृतिनिती सरकार में रेकर अपनी समच्चाओं का निराकरन करने का काम करें इसी तरीके से हम आगे बनने का काम कर सकते हैं मैं आशा करता हूँ इस इलाके के नो जवान फिड़ी के लोग जो दुनिया बदल रही उसको समझेंगे आज IT का जमना आ गया है आने वाले समय में आर्टिफिसल इंटिलिएंस का जमना जाएगा आज आओ सकता है इस बात की कि गाओं का अधिवासी इलाके का बच्चा इन नई सिख्षा के बारे में समझे ये मुबाइल आपके हाथ माया है इसमें ग्यान भी वड़ा हुआ है अध्यान भी वड़ा हुआ है लेकिन ग्यान के माध्यम से आदी वाच्चे का बच्चा आने वाले समय में दिल्ली और बंबई में रने वाले नोजवान आदमी के साथ मुकाबला करके आगे बढ़ने का काम कर सकता है आईए सांती के साथ समयधानी के वड़ा के अंतरकत आगे बढ़ने का काम करें अपने परिवार को आगे बढ़ने का काम करें समाथ को आगे बढ़ने का काम करें और हम सब मिल जुलकर अपने इलाके की तरकी की बात करें ऐसी मैं आप सब से अफ्रिक्शन करता हूँ मुझे पूरा विश्वास है यहां कि नोजवान पीडी के लोग इस समयधानिक विश्ता को समझेंगे संसदी प्रणानी को समझेंगे और आज की रीती निती में योजना का फाजा लेकर आगे बढ़ने का काम करेंगे इनी सब सब्दों के साथ एक बार मैं सब का उज्वेल हो इसकी कामना करता हूँ धन्यवाद नमस्का अब बारेवी जॉक्तर सीपी जोशी को आप सुन रहे थे जिन्होंने किसानों की मूलभूत समस्याओं की और यहां ध्यान दिलवाया और कई बातों का जिक्र किया और हमारे मितांसवागा देक्स आदाने दॉक्तर सीपी जोशी जी प्रभाणी मंतरी हमारे राज्य मंतरी राजेंदर जाज़त साथ जिला देक्स दिनेश खोड़ने जी हमारे वरिष नेता पूर सांचाद तार्चन भगोरा जी आपके लोप्री विदायक लुवर पूर गनेश गोगरा जी पूर विदायक आदने संकर हारी जी राया मेना जी लाज संकर गाट्या जी प्रजान साहिबा श्रीमती मंजुला जी रोत महेंदर बर्जोत श्रीमती निमिशा जी भगोरा अमारे साथी अस्तार एमसाब शंकर आदव जी परीकान पंडिया जी प्रिमकुमारी पाठिदार जी आदने भगवद लाजी रोत साब श्रीमती रतन देवी जी पराला मनुर सिंजी चोहां ब्लोक अद्रेक्ष प्रिकास पाठिदार जी अने उपर जी नमारे तमाम प्रदादिकारी गन भाईयों और भाईयों और भाईयों बुजर्गों मातों और नोजवान सात्यों यहां आकर के मुझे बहुती प्रसंता गन बहु रहा है कि मुझे एक कड़ा बना देगी कड़ा बार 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 है कड़ा बोड़ा है इसात्या नोजवान और सात्या आपके बना तो कड़ा बन दिया है सुकून है आप सब का आशीरवाद है आज तब का भूत धन्नीमा सुकरिया मुझे खुछी है कि शिमर बढ़ा रहे हैं आप लोग इतनी परी तादाज के अंदर यहां बैठे हैं किसान समयदन है आचा हेदर लगु हुई अभी अभी दो गुंटे पहले ही चुनावारे पंचाइटों के इसलिए सरकार के लिए आचार सहीताल लागूने के बाद में जो मांगे की गई है अभी हमारे दिनेशी ने अनिशात्यों ने उसके बारे मैंने को कह दिया है उसकी चिंटा आपको नहीं उस चिंटा हम लोग करेंगे और कौंगेस नमेशा करी है कौंगेस ने आजदी के बाद से ही हमेशा इस देश के आदिवाशियों का ध्यान रखा है पंडी जवाला जहरू के वक्स से ही तो कौंगेस न रखा है किस पकार उडिसा के आदिवाशी हो तो किस पकार उनके जीवन इस्तर उपपर उठे बाद के किशान सक्षम बने धूर्जगाई मेले नौजवानों को इलागों में जो आप लोग पाड़ों में रहते हैं के लोग तो अज़िगान लोग उपर तक कैसे पानी पहुंचे कैसे बिजली पहुंचे कैसे सिक्षा, स्कूल खुले पाड़ों के अंदर कैसे स्वार सिवाय पहुंचे पीएस्सी, सीएस्सी, सब्सेंटर पश्वों के लालग अस्पतार, छोटे बड़े यह कोई ममुली काम नहीं थे जो बुज़र के लोग बैठे हैं उनको मालूम है कि आजादी के वक्त में कुछ नहीं था और लोग मांग भी नहीं करते थे लोग समस्थे इन से बिजली होती क्या है हर चीज बिज़र से जाती थी यह कॉंगर्स की सित्र साल की यत्रा है देश में आज जो कुछ मुल्क दिख रहा है गाम गाम में पानी बिजली, सिक्षा, सार्थ, सड़कें, सीचे के साधन यह आपका मही भागर डेम, पंजाब में इंद्रागादी के नारी दारतान उसके काम से यह किस से मनाया, यह कॉंगर्स से मनाया इसको ने खोल दी, कॉलेज खोल दी विश्विजले आपने खोला आदी वाशों के लिए पिछली बार आपने मुने मुक्यमती बनाया तो मैंने बिना चला करके, बिना मांग की हुए मैंने उद्रपुर के अंदर आदी वाशी विश्विजले खोला ने यह पहली बार हुआ कमरादीबाश के बच्चे हैं उसमें पर सके और उनको लाग मिन सके हर कोशिश की गई स्वास से ओंगे लिए भी अमेडिकल कोलेज जिए डूंगलपूर मासड़ाम खुल सकता है जासतां के हर जिरे के अंदर ये मेरे गारे पुरे मुलक में पहला राजी हुए राज़्तान 325 कोड़ में लगते हैं एक मेडिकल कोलेज खुलने के अंदर है क्योंकि उसके साथ में पांट रो बैड़ का अस्पिदार खुलना पड़ता है वो काम भी जास्तान सरकार जो आपकी है बनाई हुई उठले काम हाथ में लिया है कि सब जिनों के अंदर एक-एक मेडिकल कोलेज अस्पिदार बन जा इस पकार से हमने बड़े जूप में काम हाथ में लिये हैं कि सनवी चिंदा हम लोगों को हमेसे रहती है और इसलिए हम लोगों ने हमेसे जहां रखा इस धरती के लिए जरती संद मात्माओं की है फिर्जम फाइटर्स की है यहां आपके आजादी मिलते ही जिस संगस किया था जिमाने के अंदर चाह भोगिला पंडिया थे चाह वो गोई संगर उपादैर थे हर्दे जोशी थे विगावाई भीर ने तो आधिवाजियों का नाम जो है पुरे दे से पहुंचाया पुरा मुल्क विगावाई भीर को जानता था पंडिक नेरू के भी इंदरा गांदी के राजीर गांदी के बहुत चोहेत थी थे और मुझे स तो मेरे साथ में उपादैस मन करके काम किया जो मुख्य मंदी बना पहली बार तो मेरे मंत्री मंत्री मंत्र के अंदर मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला हुँन से विगावाई भीर से हमेशा वो नेरों में कहते विष्टार हो विगावाई भील ब्रांच हमने बनाई यहां पर साखवड़ा के अंदर तो सहकार ने किसानों के लिए हमेशा हमेशा किसानों के लिए कहते हुँनके उपर बढ़ सके अच्छा खाद मिले अच्छी बीड मिले अच्छी दमयें मि सुर्दाएं बढ़ सके सी पुरा मुली मिले नियूदम प्राइस मिले अब बीजली टाइम पे मिले पूरी मिले अब तो 60,000 वेगावार विडली पेदा हुने लगी राधतान कर दिए और तोर हवा है जो हवा पवन पवन और और च जपन मुद्डा से विडली पेदा हुने गई शड़े चार हज्यार में का बात अब ये जो शूरी भगवान की किरना आती है इतने बिद्ली पैदा होने लग गई है और हमने भी किया कि जो किसान के खेट में जगह होगी वहां स्टोरलर पहले लगेंगे फोटोवर्टी उसलिए बिद्ली पैदा होगी तो किसान के किसान अपने काम में ले पाएगा उस बिद्ली को बिद्ली पढ़ने पढ़ेंगी सरकार को ज्यादा जमीन होगी और बिद्ली ज्यादा पैदा कर ली तो बाकी बच्चीवी बिद्ली को वो सरकार के घिर में डालके बेश सकेगा इस प्रकार देम लोगों ने नेने की है अ अच्छी पॉलिश आईए सोलर की भी और विंड की भी जापर पूरे राप्ताइं के अंदर ज्याल मिशेगा शोलर बिडली पैदा करने का सुरी भगवान की क्रपा से जो इस्ताब आता है उटको लेकर के बिडली पैदा करने का इसी मैं कहना चाहूंगा बिडली की दरे जो है आपको मालू मैं कि पिछली बार जब मैं बना सा मुख्यमंतरी जब शीप योशी साब से भर एक प्रदिश कोंगे देख्ष तब आपको लियाद होगा मैंने गोशना करी थी पान साथ तक किशानों के बिडली के दाम नहीं अब फिल मैंने राउल गांदिरी आये थे इस पर सरकार बनी आपके आशिरवाद से मुझे तीसरी बार मुख्यमंतरी बने का सबागे मिला मैंने फिल फिल कोशना करी है कि भार पड़ेगा इसानी कि दरे बढ़ती है इसके लिए अलग रेवलिटिक कमिशन है वो दरे बढ पर हमने कहा है वो बढ़ाएगा सितर पैसे ऐसे उमिद है पुरा भार दो हजार तीन सो कुरुण का भार तीन सो कुरुण का भार सरकार व्यान करेगी पर किसान के उपर कोई भार नहीं पड़ेगा इस शुरूप में बढ़ाएबर कोशिच किये इस इस पर से आपके क्योंकि आप टेश्पीजे की लोग हैं यहाँ पर जमीन की जोद्र बहुत कम हैं आपके पास में नमर जोड़े खेत रही हैं यह कि इस ताज़ के लागा में तो आपको मालूम है सोसो भीगा की खेत भी होते हैं बंजर भूमी होती है अलकि यह अलग बात है तो आपके आप अपनी अकल उस्यारी से मेनद करके आप लोग अधिक शादिक फसल देने का प्रयाश करते हैं तो मैं आपको अवन करना जाओंगा कि आप इसमें निश्चिंद रहें सरकार इसमें जो भी सम्मों होगी आपको लगादा सुर्दाने देगी और हम चाहेंगे कि यहां का किशान खुसार बने क्योंकि पूरी खेती आप निर्बर करते हैं खेती पे निर्बर करते हैं यह बला हो डोक्टर मनमोंशीन जी का और ठोना का निजी का और संयोग से उस वक्त में हमारे केंदरी मंतरी आज के विदानसभाद्यक्स सिपी जोशी जी थे पंजाज राज के ग्रामिर दिकास के तो मात्मा गाली की नाम से जो राश्ट ग्रामिर रुजका योज़ना शुरू यह न रेगा उठका लाब अगर किसी को मिला है देश के अंदर देश के अनदर शेप्षिय अधिक ही मिला है कि यह डेड़ लाग, दो लाग, ढाय लाग मर्दुर काम करते रहें वक्त पढ़ने पर क्या प्रमुक अपना ताजिन भगड़ा हो जाए महिंदर मालविया हो जाइजेल लाग किसे करते हैं नुगरपुर बाहर सड़ा के अंदर पूरे प्रदेश में सब्सक्रादी लाब मिला है मान नरेगा का तो मिला है नुगरपुर बाहर सड़ा के अगार पड़ो या नी पड़ो आपको बकाइदा सो दिन के रोजगाई गारने देदी गई अगार पड़ जाता है तो पचास दिन और बढ़ा देते हैं अधिकार आदा ही दिव की शिर्वात करी सोन्यार गांदी ने मनमोन चीजी ने पार्लामेन में कानून मना कर गए बच्चों के पड़ा गाल ही कानून खिक्शा-काहधिकार लगियों की शिर्विजा में अर्ता में चाये वह बिए करें को छीछती नगेडी उसकी तो रोलगा गाधिकार मिल गया अपने को शिक्शा-काहधिकार मिल गया जिसमें बच्चे जो है पतिभावान कोई भी प्रभी क्यों नहीं हो उसके अंदर में बच्चों का प्रभीश करना 25 प्रण जूरी कर जागा है उनकी स्थागार बनेगी किसी बनी बनेगी फूट सिकूर्टिक एक्ट खादी समुरिक एक्ट बन गया दो दूपे के लोग्यों तीन दूपे के लोग्यों चावाई इससे बादे बतारा हूं मैं आपको ये कानून के अंतेकत मिलवा है पहली बार सगा आई मनमों शिंदी की जिसे पारलेमेंट में कानून बना करके फूट सिकूर्टि लोगें तीने कंट शाहूर मिलेगा और राजस्तन स्रकार ने आपका इशलीवां मैंने पया किया उस कि अश्चा संगेत नहीं है इसलिए मैं आपका फिल करना चाहूँगा कि आप निश्चिंद रहें हम लोग हमेशा ज्यान रख रहें किस पकार से अधिक अधिक छेते का विकास हो आपके आदो गोविंग गुरू भी हुए है चंद फिर्माज जी जाह जी महाराज भी हुए हैं मावजी महाराज बने धाम सब जाएके नस्बस्तक होते हैं वहापर बने धाम काम ने तरह किया है विकास का बूर बनाएंगी किस पकार महापर आपके लिए शुरुदा में सकें बड़ा काम है जो नदी चल रही है और भी बनाने काम भी हाद पर लेंगे थोड़ा वक्त कि वह काम यह में करना है और तीनों संतन है इस आपके चेस्पेजिया में आदिवाजी शेत्र में भक्ति वर समास्वजार के कही काम किए आज भी आपके जैन के अंदर उन लोगों का बताएवाद जो मार्ग है रास्ता उस्ते आप लोग चाहिए हूँ इतर मैं आपको नि के खामे रहती है उसको दूर करने का मुझ प्यास करते हैं आजे भी करेंगे हम चाहेंगे कि हर किशान को हर अधिवाशी को उसका अधिकार मिले के बार शर्वे करना पड़ते हैं दुबारा तिबारा तो आपने शिंद रहें जो जो आप भांग रखेंगे उसको मुझ कि लिए जार्शान के अंदर भीना व्याज का जिन मिलता आपको पित्री सहकार ने सहकार बंते पहले बंद कर दिया फिर दौरा पड़ा वापर शुरू किया गया हमने आते ही वापर का ही शुरू रहेगा इसको खत्म नहीं करेंगे और व्याज मुक्त दो किया वापका मा और व्याज को व्याज आफिया वापका वाजल्तसां healthyता हाई करदा था वो माफ किया लाखो खियां को फादा मिला कुछ किसानों के नाम पे लोगोंने जिन माफ करवा लिया एकली क्योंते कर के गड़नी दाप Islamरी डूर में सबसे अधिकेश किस केश पकड़े के लोगू जान थे ही नहीं, आधिवाजी रिन दे ही नहीं, उनके नाम ते रिन को उठा रहा था, उनकी पुरी जान करवाई गई, जान चल रही होगी अभी भी, तो ये आपको बचना चाहिए, आप जान दखें, कोई आपके नाम थे, बैंक को रिन देले वे, आपको मालूम है नहीं इस रूप में, जो दुख उत्पातर है, उनको अपने दोर पे परती देले का दूद का दिया है, बोनस, जिसने को दूद बेचें, तो दोर पे एक्स्रा मुसको मिल सकें, वो हम लोग कर रहे हैं, किसानों खेट के अंदर, अगर वो फूद प्रोसेसिंग के कई लगाता है, तो उसको कोई जमीन को कर्वर्ट ने करवाने पड़ेगी, वो अपने उत्पादन को यूज करके प्रोसेसिंग के माध्यम से, मुल्य का संवर्दन कर सकता है, ज्यादा मुल्य कमा सकता है, ये बातें आपको आने वाले वक्त में कशी विभाग और बताएगा, किस पेकार प्रोसेसिंग के संभव है, जिससे कि आपकी आपकी हमदनी बढ़ सके, और हम लोग उसमें सफिर दे रहे हैं, हमदानी दे रहे और मुल्य खुछी है कि इस देश के आंदे कोई जमाना था, बाहर थे गउं मंगाना पड़ता था, आपके रियाद होगा कोई जमाना था, पील चारद अस्थी, अमेरिकारे गउं आता था, रासन के दुगान मिलता था, इंद्रा गांधी थी, जिसने जोड सोर्थे हरीद कांधी की बात करी, डॉक्टर एमे स्वामी नातन थी, जिनों रिसेच करी, किशानों पे विश्वाश किया आप लोगों ने खुन पशिन आई करके मेंद करी, खेटों में, आज इस देश आत्मनेर पर बन गया है, हमें बाद इसे बीगनी मांगनी पड़ती है, जारस्तान बी अपना आप में आतने पर है, सब आपकी मेंदिया पढ़ना में, इसे में आपको निमेदि करूँगा कि आप आने वाले वक्त के अंदर किस परकार से सरका की योजनों का लाव उठाएं, गोशनों को हम लोग बहुत दे रहे हैं, नंदी गोशनों बने जिसने की शेरों में समच्या जो है, आवारा पसू की, वो सवाथ हो सके, उत्पादन भी आरेकर, ये मंदिय बने लग गई है, किसान को बिचोने को बजाए शिदा इम्दाद मिल सके, फ़शन बेश सके अपनी पुरत, उसका प्रॉफिट ने सके, ये सरकार कोशी कर रही है, इस परकार से एक ये बाद एक ये सेंदे की हैं, उसका दावा आपको मिले ये मेरा प्रयास है, बाकी जो आपने जिफ सरकार बनाई थी, तो आपके आपके आपक्षाय थी, उसके अंदरों हम चाहते हैं कि विकार के काम हो, इसलिए हम लोगों ने, जैसा मैंने का आपको, कि मून बुद जो आपशकता होती है, पानी की वरस्ता, शीचा की वरस्ता, बिजिली का उत्तरता, शिक्षा में, सास शेवां में, सरकेच्छी बने, सास बजे के अबारी चिंदा ज्यादा है, क्योंकि आजकल देनी बिमार आने लग गई है, साइन फ्लू भी और देंगू भी, पता ने क्याज़ा बिमारी होती है, पर सरकार का इस अंकल्प है, अभी हमने जो सरकार का एक शार हुआ था, शर्तों तारी बशीत तो हमने कहा था कि हम निरूगी रास्तान, रास्तान में बिमारें कम से कम हो, जिवन चली कैसे बदले, कहते हमें स्रस्त रहना है, शार्ट सपई रह हैं रखनी हैं, उसके लिए अलक्ष्य साहित एक छपरा है, आपके गाहों तक, आपके घर तक पहुचेगा, चात्रों का स्वास्परिक्शन होगा, मैलाओं का स्वास्परिक्शन होगा, जो मैला डॉक्टर है, वो मैला एक कर समय समय पर प्रश्परिक्शन करती जाएं, तो मैं समयता हूँ कि कोई बिमारी हो भी रही है, आज कर तो कैंचर हो, या किड्नी की बिमारी, हार्ट की बिमारी मालूम है नहीं पड़ता है, पर जिवन चली बदल कि आप बच सकते हैं, गरस्ट की माली समय पर जान साएं, अगमारी माली और समय समय माली, में इसलिआएं, या कि बिमारी कि हमारे जास्तान में कहावत है पहला सुख निरोगी काया मैं पता नहीं कि आप यहां पे यहां लोगों में भावना हग्मी है यह मालूम हग्मी है कहावत का मैं मानूम आप लोगों को हूँ पहला सुख निरोगी काया है है मालूम फिर तो मालूम होगा दूसर सुख क्या मा है मारूम होगा फिर है मारूम भी साथ सुख है वह आप घर जाके गूगल पर देखना बच्चे जो है आजकल जो गूगल का रिमन आ गया है इंटरनेर की सेवा है गूगल, कम्पुटर, इराजीव गाने के देन थी देश को अब बच्चा जो है दुनिया मुठी में हो गई क जमना बजल गया है गूगल की शेवा लेते हैं गूगल पुरा एदा सर्च है कि दुनिया में कौन क्या है वो पूरा उसको देख सकता है तो साथ सुख कौन से जिन्दगी में वो भी उसके अंदर आएगा और पहला सुख क्यों का है पहला सुख क्यों का है आदमी बिमार नहीं पड़ इसलिए का है, अगर बिमार आदमी है, तो चाहे उसको धन्बर कितने उसके पास हो, कोई सुख ने उसके पास है, बेटों का सुख हो, पत्ने का सुख हो, कोई सुख हो, बिमार आदमी के लिए सब वेका है, इतले हमने शुत्र पकड़ा है, पहला है निरोगी काया ठीक है मैं एक नाला लगूँगा आपसे मैं बोलूँगा पहला सुक आप सब बोलोगे निरोगी काया पहला सुक जोड़ से बुझा आप लो पहला सुक और जोड़ से पहला सुक बाज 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 इसुक को प्राद कर लिया तो फिर कोई इसुक की जूती नहीं आपको उससे सब अपना बार जाए गया बिमारी सरीष बढ़ा हुआ है किंडी गराब हो रही है हार्ड अटेक हो रहा है बीपी बढ़ रही है डाइबर्टिक हो गई है आप बताओ फिर जिंदगी में चाहे तो क्योंने हम रहा है रह सकते हैं सरकार आपके हाद खड़ी मिलेगी आपको दभाएं फरी कर दिया अपने पांसरे जागे इंड्रियाओं फृएं आपके दभाएं में दभाएं फरी टैस्स फिरी कर दिया खूंगी ज्हांचे कई CAC तक फ्री है जांचे भी इस रूप में बड़े दूप में हम लोगोनेट जो बुज़र्ट आद्बी है उनके लिए CT scan MRI फ्री कर दी गई है आई इसकान भारत जो योजन आई उसको हमने अपना दे रास्तान के अंदर पांच लाग तक का भीमा है पांच लाग तक का भीमा है प्रीम हम लोग बरेंगे तो ये जो है इसका फाइदा मिलेगा तो भरती हो उसके लिए हो बिना भरती वाले महाईजों का श्रफ हिंदुस्तान में एक महात्तर राजस्तान राज्जे हैं जिसनेular बिमारियों के 930 की दमपें़ फरी कर लीए और यह की तारीफ में हो रही है पुरे देशमें हो रही है, पुरे प्रदेशमें जिस उसराज स्ट्र में हो रही ही तारीफ कि राजस्तान गॉवर्म के दमाएं फरी करके ईक बहुत बड़ा ऩ니다 तो मैं जहूंगा आपको कि ये तमाम बातें अपी देगर महीन रखती हैं, आप निश्चिंत रहें कि हम लोग आपके पीछ में पहले भी आते जाते रहें, आप उर्याद होगा अकारपणासाज आज में पहले बार मुख्यमंति दर्द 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 इसी पीजिशाब ही अमारे मंतिश थे, काम के बड़े अना जोजना लगों करी थे अब लोगों ने, जहूं मिलता था काम के बदले में, नीजी काम, नीजी कुछ काम कर लोग रही, जहूं मिलेगा आपको, और इस्ती बोर्या इकटी होगे कही गरों में रखने जगा ने देती, वो जमाना भी था, हमें साब लोगों ने ध्यान दखा आपका, और आगे भी कोई दिशिंद रहा आप लोगों, उस पर भी हमें बहुत बदनाम किया गया था कि, ग्याओं मांग के सिर्दा मुख्य मंतिश दिली के अंदर, ग्याओं के रूप में भीक, भीक मांगन के लिए ग्याओं का कट्रोले के गुम्राय मुख्य मदाशों करोती है, वसुदादी ने कहा था, जो बाद मुख्य मदी बन गएती, मैंने का मुझे वसुदादी घर होगा, अगर जंदा की भूग मिलती है, तो ग्याओं की भीक बांगने मुझे घर होगा, शरम ने अगर जिए घर होगा, एक आदमी भूग्य मने की बाद छोड़ो, हमारी सरकार रहते हुए, एक आदमी भूगा ने सोड़ने दिया जाया गए रास्तान के लिए अमने का था, उकर के दिखा था, दबाए आई पितनी बार, वसुदादी ने क्या का, दबाने जैर बिला रह सरकार हमारी चली गई, वो शीवाब लागू रखी, कमजोल कर दी अलग बात है, फिर आप जैर क्यों पिडा रहे थी, कोई जवाब है उनके पास में, अरे सरकार बदलती रहती है, जनता खित के काम बंद नहीं होना चाहिए मेरा मानना है, मैं कोई काम वसुदादी के करती है, माई बाब आप लोग हो, आप तैय करते हो, कैसे हमें क्या करना है, उसके बाद में सरकार मनती है, जो काम कर सकते हैं, करनम चलती है, गरीब के लिए, गाउं के लिए, दलित के लिए, पिश्णों के लिए, आदिवाशों के लिए, अल्ठिंकों के लिए, जो वाज में किसी कौम का हो अब ये डिवलुएस का महम राया हम लोगों ने सारी सर्था डाजी शेफ उनके आमदनी कितनी है उसके अजाब उसके लाब मिलेगा दस पर्ड मिलेगा पुरी राता हम बहुत वर्दकम किया लोगों ने उसको हमारी गौर्णमेंट हर गरीब के साथ खड़ी मिलेगी कि गांदरी के सप्ड़ा था अंतीम व्यक्ति के ध्यान दगोर उसी हिसाब से हम लोग सेंचे करेंगे यही बात करता हूं मैं अपनी बात समात करता हूं धन्यवाद जैहिंग किसान समेलन को समोधित कर रहे थे मुकिमंत्वी अशोग गहलो तुनों ने कहा कि आदिवासियों के लिए लगातार प्रयासरत रही है कॉंग्रिस सरकार और इसी वज़े से हर बार जनता ने भरोसा भी हम पर जताया है इसी वज़े से विधान सबाचनाव भी हमने जीता औ और यह देखे आपको